Hi friends, welcome to tabbu kitchen corner. कैसे आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम चने से एक रेसिपी बनाने वाले हैं जो बहुत ही चटपटी और स्पाइसी है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे ही चटपटी और क्विक रेसिपीज़ हम हर रोज़ लाते रहते हैं। तो चलिए आज का मेनू हम देख लेते हैं और बनाने का तरीका भी।
शायद ही ऐसा कोई होगा जिसको चने की चाट पसंद ना आती हो। हमारे घर में तो ये सबों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो इस बनाने के लिए हमने सबसे पहले बॉयल चना लिया है। चना इतना गलाया है कि जो हाथों से पूरा मस्का हो रहा है। और उसके लिए लगेगी थोड़ी सी प्याज जो हमने बारीक काट ली है, बारीक कटा हुआ टमाटर। और उसके साथ हमने लिया है जिंजर गार्लिक का पेस्ट, थोड़ा सा एक टीस्पून तकरीबन, और कटी हुई बारीक मिर्ची। और ये लिया है ग्रीन कोरिएंडर उसको गार्निश करने के लिए। और थोड़ा सा हमें तेल भी लगने वाला है चना बनाने के लिए। और साथ में नींबू, जिससे हम चटपटा स्वाद उसका बना सकते हैं। और उसके साथ ये कुछ सूखे मसाले जिसमें हमें हल्दी, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, नमक और थोड़ा सा गरम मसाला लगने वाला है। और थोड़ी सी सेव ऊपर गार्निश करने के लिए बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद ना आए या आपके घर में अवेलेबल ना हो तो ना भी ले सकते। और थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए काली मिर्ची और ये लिया हमने चाट मसाला। सबसे पहले पैन गरम कर लेते हैं और उसमें हम जितना हमारे चने रहेंगे उसके अकॉर्डिंग हम तेल डालेंगे। यहाँ हमने दो टेबलस्पून ऑयल यूज़ किया हुआ है। वो डालने के बाद में कटा हुआ प्याज और मिर्ची, इन दोनों को हमने सौते कर लिया है। थोड़ा सा हमें इसे धीमी धीमी फ्लेम पे हल्का सा चला लेना है। इस तरह धीरे धीरे चलाने के बाद थोड़ा सा एक मिनट हम इसे भून लेंगे। उसके बाद तुरंत से हमें जो जिंजर गार्लिक का पेस्ट था वो डाल के भी हम थोड़ा सा चमचा चला लेंगे। इस तरह धीमी फ्लेम पे ही हमें सारा काम करना है। इस तरह चमचा चलाते रहना है हमें, ताकि हमारी जो अदरक लहसुन का पेस्ट है वो अच्छे से भुने जाए। जब ये भुने जाता है अच्छे से, हम उसमें सूखे मसाले डालेंगे, जैसे मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और ये गया हमारा धनिया पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और ये काली मिर्ची और चाट मसाला।
ये सब हम डालने के बाद में इनको अच्छे से चला लेंगे। मसाला ना जले इसका हमें ख्याल रखना है। तो गैस का फ्लेम हम यहाँ भी अभी धीमा ही रखा है। और ये मसाला जैसे भुनना हो जाता है, हम पानी डाल के और भी अच्छे से मसालों को पका लेंगे। जब तक हमारा तेल ऊपर आ जाता है तब तक चलाते रहेंगे। उसके बाद हमने कटा हुआ टमाटर डाला है। अगर आप प्यूरी यूज़ करना चाहते हो तो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हो। ये डाल के हमने दो मिनट कवर किया है उसको पकाने के लिए। यहाँ हमारे दो मिनट हो जाते हैं और यहाँ ऑलमोस्ट हमारे जो टमाटर हैं वो भी अच्छे से गल चुके हैं। और इसको अच्छे से मैश करने के बाद में हम उसमें ऐड करेंगे ये चना जो हमने ऑलरेडी ही बॉईल करके रखा हुआ था। यहाँ हमने ब्लैक चना यूज़ किया हुआ है। अगर आप डॉलर चना यूज़ करना चाहते हो आप वो भी कर सकते हो। तो ये सब डालने के बाद हम ऊपर से इसको हरे धनिए से सजा देंगे और वो जो बारीक सेव है हम सर्विंग के टाइम डालकर ऊपर से नींबू डालकर बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है ये। अक्सर होता है ना, चार बजे हमें हल्की हल्की भूख लग जाती है, उस भूख को मिटाने के लिए ये रेसिपी बहुत लाजवाब है। इस तरह हम सर्व कर देंगे। और ये ऐसी रेसिपी कांदा, ऊपर से कटी हुई प्याज, ये सेव और साथ ही साथ हरा धनिया ये डाल के, नींबू डाल के, ओहो हो गजब ही लगता है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। ऐसी मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए tabbukitchencorner को लाइक कीजिए। अगर पहली बार आई है तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो बहुत लोगों तक पहुंच सके। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय।